Hello everyone, welcome to my YouTube channel TutorJyotiKapoor। तो कैसे हो बच्चों? बच्चों आज मैं एक ऐसा टॉपिक लेके आई हूँ जो हमारा क्लास सिक्स्थ का टॉपिक होता है Algebraic Expression। लेकिन उससे पहले जो फिफ्थ क्लास में एक माइनर सा टॉपिक डालते हैं Algebraic Expression फिफ्थ क्लास के बच्चों के लिए, ताकि सिक्स्थ में आगे सेवन्थ में उन्हें प्रॉब्लम ना है, उन्हें Algebraic Expression का प्रॉपर टॉपिक पता लग सके, उसका प्रॉपर वे पता लग सके कि कैसे हम Algebraic Expression के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से मैं आपको करवाने वाली हूँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। हमारा टॉपिक है आज का Algebraic Expression। कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उन्हें हमें Algebraic Expression में राइट करना है। तो बच्चों कैसे राइट करना है, स्टेटमेंट को रीड करके, स्टेटमेंट का कंसेप्ट समझ के हमें उसको स्टेटमेंट में राइट करना है। It means उसकी प्रॉपर स्टेटमेंट बतानी है। तो पहला क्वेश्चन है x added to 17। Simple सा क्वेश्चन है बच्चों, 17 में क्या एडिट करना है, x, या x added करना है 17 में। ये हो जाएगा x added 17। ये हमारी एक्सप्रेशन रेडी हो गया, हमारी स्टेटमेंट रेडी होगी। इसको बोलेंगे Algebraic Expression। हमें क्वेश्चंस दिए हुए थे, उसको हमने करेक्ट करके राइट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 टेकन अवे फ्रॉम z। अब ये क्या है बच्चों, फ्रॉम z, तो जहां फ्रॉम वर्ड आ जाता है it means वो हमारा माइनस का, सब्ट्रैक्ट का क्वेश्चन है। और फ्रॉम आ जाए तो जो लास्ट नंबर है उसको हम पहले राइट करेंगे और उसमें से आगे वाला नंबर टेक कर लेंगे, z minus nine, ये इसका Algebraic Expression बन जाएगा। 9 टेकन अवे, टेकन अवे से भी पता लग रहा है कि किसी चीज से लेना, अगर हम लेते हैं तो it means वो सब्ट्रैक्ट होता है। फ्रॉम z, z means z में से 9 टेकन करना है, हमें टेक करना है, तो z minus nine आ जाएगा। नेक्स्ट एक्सप्रेशन क्या है, 4 सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम y। अब फ्रॉम y में से सब्ट्रैक्ट करना है 4, तो आ जाएगा y minus four. Next है बच्चों 1/3 c। 1/3 c है ना, इसमें सब्ट्रैक्टेड है ना इसमें एडेड है ना इसमें डिविजिबल है। तो क्या है बच्चों, 1/3 c, 1/3 होता है 1/3, और कोई हमारा एक्सप्रेशन नहीं दे रखा, ना मल्टीप्लिकेशन दे रखा, ना एडिशन दे रखा, ना सब्ट्रैक्शन। तो कोई जहां हमें एक्सप्रेशन ना दे रखा हो तो हम सिंपल राइट कर देंगे। 1 बाय सी भी राइट कर सकते हैं और इसे हम सी बाय थ्री भी राइट कर सकते हैं, क्योंकि 1/3 ऑफ सी था तो सी बाय थ्री हो जाएगा, ये बन जाएगा 1/3।
Twice of z subtracted from twenty, क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। फ्रॉम होता है से ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी में से सब्ट्रैक्ट करना है twice z. Twice z it means बच्चों टू टाइम्स जेड। तो क्या था स्टेटमेंट के हिसाब से, ट्वेंटी फ्रॉम टेकन करना है या सब्ट्रैक्ट करना है twice of z. Twice of z it means two z. ये हमारा इस स्टेटमेंट का क्वेश्चन नंबर फाइव के स्टेटमेंट का एक्सप्रेशन रेडी हो जाएगा। ट्वाइस था तो twice z write, to z write कर दिया। फ्रॉम ट्वेंटी में से करना था तो ट्वेंटी माइनस टू जेड हो गया। नेक्स्ट है सेवन टाइम्स ए। तो बच्चों जो ये वर्ड है टाइम्स, it means होता है मल्टीप्लिकेशन, उसका उस नंबर को उतनी बार राइट करना। तो सेवन टाइम्स ए का हमारा एक्सप्रेशन बन रहा है सेवन ए। इसमें हमारा कोई एडिशन मल्टीप्लिकेशन सब्ट्रैक्शन नहीं है। सेवन टाइम्स ए था तो सेवन ए राइट हो गया। नेक्स्ट है nine subtracted from twice of y. क्या करना है, ट्वाइस ऑफ वाई को उठा के उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है एन। तो क्या बनेगा, ट्वाइस वाई का बनेगा बच्चों टू वाई। फ्रॉम आ गया, इसमें से टू वाई में से क्या सब्ट्रैक्ट करना है, माइनस का एन। ये एक्सप्रेशन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन का रेडी हो गया। और लास्ट है five times b added to seven times m. जो फाइव टाइम्स बी है वो हो जाएगा हमारा बच्चों फाइव बी, और एडिड करना है हमें सेवन टाइम्स एम, तो वो बन जाएगा सेवन एम। ये हमारी इस स्टेटमेंट का Algebraic Expression हो जाएगा। <coughs> तो बच्चों ये बहुत ही इजी सा कंसेप्ट था Algebraic Expression का, यहाँ से हमारा ये कंसेप्ट शुरू होता है। अगर आपकी किसी स्टेटमेंट से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए stay safe and stay healthy.